सभी साथियों को नमस्कार। आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आप सभी के लिए सबसे बड़ी गुड न्यूज़ को लेके और सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ को लेके। अभी तक आशा करता हूं कि आपने न्यूज़ में ये सुन लिया होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए एक नई स्कीम लॉन्च की है जिसको UPS के नाम से जाना जाएगा। अभी तक एनपीएस चल रही थी, एनपीएस की जगह अब UPS को लॉन्च किया गया है। अभी केवल लॉन्च किया गया है, लागू नहीं किया गया है। इसको 1 अप्रैल 2025 से लागू किया जाएगा। तो देखिए, अब जो सरकार है उसने जो ये स्कीम लॉन्च की है, इसके क्या बेनिफिट्स होंगे, क्या इसके हमें नुकसान हो सकते हैं, तो एक एक टॉपिक को लेके, एक एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को लेके आपके मन में जो भी क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को एंड तक देखिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी प्रकार आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। तो देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन है, सबसे पहला, क्या ये जो स्कीम है वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए ही है या फिर ये जो स्कीम है वो स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ के लिए भी है? तो देखिए, आपको बता दें कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो ये स्कीम लॉन्च की है ये दोनों ही एम्प्लॉयज़ के लिए है, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए भी है और आपके स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ के लिए भी है। हालांकि इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट को अलग से अनाउंसमेंट करना होगा कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट की UPS को मानते हैं कि नहीं मानते हैं। अगर वो मानते हैं तो आपको ये अवेलेबल करवा दिया जाएगा। यदि वो बोलते हैं कि हम ये नहीं मानते हैं तो फिर आपको एनपीएस में ही रहना होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि इस स्कीम की में क्या ऑप्शन है। तो देखिए, यहाँ पर आपको क्या करेंगे, जब भी ये स्कीम लागू हो जाएगी 1 अप्रैल 2025 से, ये टाइम पीरियड इसलिए सरकार ने लिया है इतना, जो अभी टाइम पीरियड आपको लग रहा होगा कि टाइम पीरियड थोड़ा सा ज़्यादा है, सेवन टू एट मंथ का टाइम यहाँ पर लिया जा रहा है। ये इसलिए लिया जा रहा है ताकि इसके लिए जो रूल्स हैं, जो रेगुलेशंस हैं, जो गजेटेड जो नोटिफिकेशंस हैं, उसको तैयार किया जा सके। इसके लिए क्या होगा, UPS के लिए एक अलग से अब पोर्टल लॉन्च करना पड़ेगा सरकार को, तो नई वेबसाइट डिज़ाइन करनी पड़ेगी। तो बहुत सी तैयारियां अभी सरकार को करनी है। यहाँ पर क्या होगा, जब भी ये सारी बातें हो जाएंगी, जब भी ये सारे काम हो जाएंगे, तब सरकार की तरफ से आपको ऑप्शन मिलेगा।
एग्जाम्पल के थ्रू भी हम आपको समझाएंगे कि ऑप्शन क्या है, कैसे मिलेगा। यहाँ पर जैसे मान लीजिए यदि अभी आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो यहाँ पर आपको न्यू टैक्स रिजीम और ओल्ड टैक्स रिजीम का ऑप्शन मिलता है। इसी प्रकार जब ये स्कीम लागू हो जाएगी एक अप्रैल 2025 से, तो आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप एनपीएस में रहना चाहते हैं या UPS में ही रहना चाहते हैं या जाना चाहते हैं। तो देखिए एनपीएस में रहने का नुकसान ये है कि ये शेयर मार्केट के भरोसे चलता है। शेयर मार्केट ऊपर गया तो आपका भी पैसा ऊपर जाएगा, नीचे आया तो नीचे आएगा। अगर आप भी शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, पैसा लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक ऐप की आवश्यकता होती है। तो शेयर मार्केट में पैसा लगाने के लिए ऐसा नहीं कि सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा नहीं लगा सकते। सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं, स्टेट गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉयज़ हैं, आप भी एक छोटी सी रकम के साथ सेंट्रल गवर्नमेंट सॉरी साथियों शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कीजिए, उसके लिए आपको एक ऐप की आवश्यकता होती है। अगर आप भी ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। वहाँ से भी जाके किसी भी एनपीएस में या किसी भी एनएफओ में, मतलब MUTUAL FUND में भी पैसा लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हम आपको ये भी बता देना चाहते हैं कि जो UPS जो स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट के उन एम्प्लॉयज़ के लिए भी अच्छी है जो अभी ज्वाइन कर रहे हैं और उनके लिए भी अच्छी है जो पहले से ही लगे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये एक जोश से कम नहीं है। अब आपको ये पहले दिन से एश्योर हो जाएंगे कि मैं जब रिटायर होऊंगा, जिस दिन मेरा रिटायरमेंट होने वाला होगा उस दिन मेरे को जो मेरी सैलरी मिलेगी रिटायरमेंट के टाइम, उसकी आधी सैलरी मेरे को पेंशन के रूप में मिलेगी। जैसा कि अभी तक आपने सुना भी होगा कि जो भी रिटायर होता है तो रिटायरमेंट के टाइम उसकी जो भी सैलरी होती है, उसकी जो बेसिक पे, यहाँ पर आप कंफ्यूजन मत होना, केवल जो बेसिक पे है उसका आपको आधा मिलेगा। तो जैसे मान लीजिए अगर आपकी बेसिक पे यदि वन लाख रुपीज़ है तो रिटायरमेंट के टाइम आपको पेंशन के पचास हज़ार रुपये मिलेंगे। अच्छा जी, इसके अंदर आपको डीआर अलग से मिलेगा। जैसे अभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं तो उनको डीए मिलता है हर छः महीने में, तो मतलब साल में आपको दो बार डीए मिलता है। तो रिटायरमेंट के बाद आपको साल में दो बार ही यहाँ पर क्या मिलेगा, डीआर मिलेगा। तो उसकी व्यवस्था भी आपको करवा दी जाएगी। अब यहाँ पर हम ये डिस्कस करेंगे कि एक्चुअल में एनपीएस और जो ये UPS लाया गया है इसके अंदर क्या सेंट्रल गवर्नमेंट को भी कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा या सरकार ही सारा कंट्रीब्यूट करेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और एक ये असमंजस की स्थिति बनी हुई है। कुछ का ये मानना है कि अब हमें पैसा नहीं देना पड़ेगा, अब हमारी सैलरी बढ़कर आएगी। कुछ को ये लग रहा है कि नहीं नहीं सैलरी बढ़ के नहीं आएगी। तो चलिए तीसरा इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है वो इसी को लेके है। आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे और उसको पढ़ भी पा रहे होंगे, इसको हम आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। देखिए, जो सरकार की अभी जो स्कीम है एनपीएस, उसके अंदर दो बातें हैं। पहली बात है कि आपको जो सैलरी मिल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट में है चाहे आप स्टेट गवर्नमेंट में हैं, दोनों ही एम्प्लॉयज़ को टेन परसेंट अपनी सैलरी का देना पड़ता है। समझ रहे हैं आप बात को? तो आपकी जब भी सैलरी आती है तो आपकी जो सैलरी आपको मिल रही है उसमें से टेन परसेंट काटा जाता है। और एन एन पी एस में क्या हो रहा है दूसरे पार्ट में, इसमें यह हो रहा है कि फोर्टीन परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट आपको दे रही है, मतलब जिस भी इंस्टीट्यूट में आप जॉब कर रहे हैं वो आपको फोर्टी परसेंट दे रहा है। अब क्या होगा, जो UPS है, UPS के अंदर क्या होगा, UPS में भी दो बातें होंगी। पहली बात क्या होगी, आपका जो बेसिक पे है उसका टेन परसेंट आपको देना ही होगा। मतलब आपको ये नहीं मानना है कि अब मेरी सैलरी बढ़कर आएगी, सैलरी उतनी ही आएगी, टेन परसेंट आपको देना ही होगा। सरकार क्या करेगी, जो फोर्टीन परसेंट दे रही थी उसको बढ़ा के एटीन पॉइंट फाइव कर देगी, मतलब फोर पॉइंट फाइव का इंक्रीमेंट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो जो UPS है वो पूरी तरीके से कॉन्ट्रीब्यूटरी फंड स्कीम है, जबकि आपकी जो ओपीएस थी ना वो आपकी अनफंडेड कॉन्ट्रीब्यूटरी स्कीम थी। उसके अंदर जो सरकारी कर्मचारी था उसको कुछ नहीं देना पड़ता था, ओपीएस में सारा सब कुछ सरकार करती थी, लेकिन UPS में आपको देना ही होगा। अब इसके फाइव ऐसे फीचर्स हैं, फाइव ऐसी बातें हैं, फाइव ऐसे इम्पोर्टेंट पिलर्स हैं जो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, जो हम डिस्कस करेंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपको एक्सप्लेन किया जा रहा है। आगे जो स्लाइड आप देखेंगे वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है, तो आपको समझने में आसानी होगी और आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो पहला पिलर है वो पेंशन का है। यहाँ पर अब आप एश्योर्ड हो गए हैं, पहले दिन से ही जब आप सरकारी नौकरी लगेंगे तो आपके मन में कहीं ना कहीं एक आत्मसंतुष्टि रहेगी कि जिस दिन भी मैं रिटायर हो जाऊंगा, 25 साल की सर्विस के बाद यदि आप रिटायर होते हैं, जैसे मान लीजिए आज आपने सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट को ज्वाइन किया है, सरकारी नौकरी में पहली बार लगे हैं आज ही के दिन, तो 2050 में आप रिटायरमेंट लेते हैं, तो उस टाइम जो आपकी बेसिक पे होगी उस बेसिक पे का 50% आपको मिल जाएगा, प्लस इसमें डीआर मिल जाएगा। जैसे डीए साल में दो बार बढ़ता है, उसी प्रकार डीआर आपका साल में दो बार बढ़ जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपके लिए ये इम्पोर्टेंट है, ये एक अच्छी बात है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट को ही पता है अभी आगे आने वाले चुनाव में भी जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं अलग-अलग राज्यों में लेके, कहीं ना कहीं सरकार को पता है कि लोकसभा चुनाव का नतीजा भी देख चुकी है। अब स्टेट के जो चुनाव होने वाले हैं, विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, उनमें कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, तो इसीलिए हो सकता है ये किया गया है। अब आपके मन में हो सकता है कि एट्थ पे कमीशन को लेके क्या होगा, तो एट्थ पे कमीशन को लेकर भी यहाँ पर डिस्कस किया गया है। आगे जो अपना बजट आएगा 2025 का, उसमें हो सकता है कि एक बड़ी जो अनाउंसमेंट है एट्थ पे कमीशन को लेके हो जाएगी और होनी भी चाहिए। 10 साल होने को हैं और हर 10 साल में जो पे कमीशन है उसको चेंज किया जाना चाहिए। हालांकि ऐसा कंपलसरी नहीं है कि किया ही जाना चाहिए, लेकिन अगर हो जाता है, आज की जो मीटिंग हुई थी प्रधानमंत्री मोदी के साथ, तो उसमें इस बात को भी डिस्कस किया गया है कि एट्थ पे कमीशन का क्या मामला है और ये कब तक होगा। चलिए दूसरा जो पिलर है उसको लेके डिस्कस कर सकते हैं। दूसरे में आपको ये मिलेगा कि अश्योर्ड फैमिली पेंशन भी मिलेगी आपको, और तीसरा है अश्योर्ड मिनिमम पेंशन। ये एकदम कन्फर्म हो गए हैं, जिस दिन आपकी सरकारी नौकरी लगती है उसी दिन आपको ये बेनिफिट मिल जाएंगे। क्या होगा, जैसे मान लीजिए कर्मचारी की अगर मौत हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो उसकी जो पेंशन बनेगी, जितनी भी उसकी पेंशन बनेगी उसका 60% तो आपको फैमिली को मिल जाएगा। तीसरा इम्पोर्टेंट क्या है, यह है कि जैसे मान लीजिए कई बार क्या होता है कि ओवर एज हो गए हैं तब सेंट्रल गवर्नमेंट में नौकरी लगे हैं, तो हम तो 10 साल ही जॉब कर पाएंगे या 10 से कम ही कर पाएंगे, या फिर हो सकता है कि मैंने आज सरकारी नौकरी ज्वाइन कर ली, 10 साल बाद या 10 साल से पहले ही मेरे साथ ऐसी कोई घटना घटित हो जाए कि मेरे को बीच में ही नौकरी छोड़नी पड़े, तो उस कंडीशन में क्या होगा, तो उस कंडीशन में आपको दस हज़ार रुपये प्रति महीना पर मंथ आपको टेन थाउजेंड सैलरी पेंशन मिलेगी। हालांकि इसके अंदर भी आपका डीआर जोड़ा जाएगा, उस टाइम की जो भी महंगाई जो दर होगी उसके हिसाब से आपको डीआर मिलेगा, तो वो जोड़ने के बाद पंद्रह हज़ार के आसपास आपकी सैलरी हो जाएगी अगर आप दस साल से कम सर्विस में रिटायरमेंट लेना चाहते हैं या छोड़ना चाहते हैं तो। तो ये स्कीम है, हमें लगता है कि कहीं ना कहीं अच्छी स्कीम है, अच्छी एक पहल है। हो सकता है इसमें आगे जाके भी कुछ चेंजेज हों। एट्थ पे कमीशन जब आएगा तो इसमें और बेनिफिट अपने को देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर फोर्थ और जो फिफ्थ पॉइंट है ये कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं। जो तीनों पेंशन स्कीम जो हमने आपके साथ डिस्कस की हैं, जिसमें पहला था पेंशन जो 50%, दूसरा था आपका फैमिली में अगर मान लीजिए आपका कोई डेथ हो जाता है सरकारी कर्मचारी का तो आपकी फैमिली को पेंशन मिलेगी, और तीसरा है कि 10 साल से कम सर्विस में भी आपको मिनिमम पेंशन मिलेगी। तो तीनों में ही आपको डीआर मिलेगा। दूसरी बात, अब क्या है, आपने अपने आसपास में सुना होगा, आपके घर में फूफा जी, मामा जी, पापा जी हो सकता है जब रिटायर आए होंगे तो आपने ये सुना होगा या देखा भी होगा कि एक साथ पचास लाख, साठ लाख, सत्तर लाख, अस्सी लाख रुपए लाए हैं। रिटायरमेंट के टाइम एक साथ पैसा मिलता है, जो लमसम अमाउंट मिलता है। उसके बाद जो भी पैसा बचता है उनका, वो उनको सैलरी के रूप में मिलता है। तो वही यहाँ पर होने वाला है।
यहाँ पर क्या होगा, साल में दो बार आपकी जो भी बेसिक पे और जो डीए होगा उसका साल में दो बार टेन परसेंट हिस्सा निकाला जाएगा और ऐसा ये तीस साल तक करेंगे तो मतलब थर्टी ईयर में ये सिक्सटी टाइम ये सब करने वाले हैं और सिक्सटी टाइम में एक अच्छा खासा लमसम आपको मिलेगा। अब जब मान लीजिए अभी सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से बात करें तो कम पैसा बनेगा, लेकिन मान लीजिए आगे फ्यूचर में एट्थ पे कमीशन हो सकता है बीस पच्चीस साल में, तो नाइन्थ पे टेंथ पे कमीशन भी आपको देखने को मिलेगा। तो उस टाइम के अकॉर्डिंग अपन चलेंगे तो मोटा पैसा आपको मिलने वाला है। लेकिन बस यही है कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट की जॉब आपके पास होनी चाहिए। अब आपको तैयारी करनी चाहिए, धुआंधार तैयारी करनी चाहिए। आपके लिए गुड न्यूज़ आ चुकी है, जोश आ चुका है, तो कहीं ना कहीं आपके लिए एक अच्छी अपडेट है। वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साथियों, ताकि इसी प्रकार आपके लिए कोई भी जो अपडेट है वो सबसे पहले मिलती रहे, आती रहे। आपका साथ हमारे बना रहेगा तो हमें भी कॉन्फिडेंस मिलता है आपके लिए नई नई न्यूज़ लाने का। इसके अलावा आपको बता दें कि इसका जो फिफ्थ जो पॉइंट है, जो छः महीने का वेतन है टेन परसेंट का, अभी इसमें कन्फ्यूज़न चल रहा है कि रिटायरमेंट से छः महीने पहले का ही मिलेगा या थर्टी ईयर की सर्विस में जो सिक्सटी टाइम जो सिक्स सिक्स मंथ में अगर डिवाइड करते हैं वो मिलेगा। तो अभी गजेटेड नोटिफिकेशन आने दीजिए, देखते हैं क्या होता है। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। कोई भी कन्फ्यूज़न हो तुरंत मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए, रिप्लाई आपको दिया जाएगा। हमारे साथ जुड़े रहने का यही एक फ़ायदा है, रिप्लाई आपको मिलता ही मिलता है। धन्यवाद।